हम बात कर रहे हैं शुगर के बारे में, हम बात कर रहे हैं डायबिटीज के बारे में, यानी मधुमेह के बारे में। हो सकता है कि आप में से कुछ लोग ऑलरेडी इस बीमारी से जूझ रहे हैं, या हो सकता है कि कुछ लोग इसके खतरे की ओर धीरे-धीरे बढ़ रहे हैं। लेकिन इस तरह के मन में उमड़ रहे सभी सवाल जो आपके पास आप जानना चाहते हैं कि कैसे बचा जा सकता है डायबिटीज से, कैसे कंट्रोल किया जा सकता है और कैसे आप खुद को इसका शिकार होने से बचा सकते हैं, आज हमारे साथ जुड़ रहे हैं जाने माने आयुर्वेदिक health expert doctor Bharat Bhushan and Ayurvedic company के मैन्युफैक्चरर, जिनके द्वारा बहुत सारी मेडिसिन्स को लगातार मैन्युफैक्चर किया गया है यूनिक फॉर्मुलेशंस के माध्यम से, चेतन जी। तो मैं अपना पहला सवाल डॉक्टर भारत भूषण जी से पूछना चाहूंगा। सर, हमारे दर्शकों को बताइए कि क्या उनकी दिनचर्या में, क्या उनके डेली रूटीन में, क्या उनके लाइफस्टाइल में ऐसे वो कदम उठाएं जिससे कि जिन्हें डायबिटीज हो चुका है उनका वो डायबिटीज रेगुलेट हो चुके और जिन्हें नहीं हुआ है वो आगे चलकर इसका शिकार होने से खुद को बचा सके।
तो सबसे पहले ये है कि जो हमारे शास्त्रों में, हमारे कल्चर में सुबह अर्ली मॉर्निंग अगर उठ के हम, आ, बाथ लेने के बाद सनलाइट, नंगे पांव कुछ कदम चलें, जमीन के साथ स्पर्श करें और सनलाइट को अगर लेते हैं तो उससे हमारी बॉडी के अंदर फोटो रिसेप्टर एक्टिवेट होते हैं, जिससे एक्चुअली डायबिटीज नॉट ओनली ये प्रॉब्लम ऑफ फिजिकल बॉडी, हमारे मन के भाव, हमारी इमोशनल मेंटल हेल्थ भी इसके साथ जुड़ी हुई है, जो कि बहुत ज़्यादा, आ, इंपॉर्टेंट है। और ये मेंटल इमोशनल हेल्थ जब हम नेचर के साथ जुड़ते हैं तो हमारी बॉडी के अंदर बहुत सारे हार्मोन चेंज हो जाते हैं। हमारे स्ट्रेस लेवल सबसे बड़ा एक कारण भी ये, आ, है कि हमारे जो लाइफस्टाइल के अंदर अनकंट्रोल्ड स्ट्रेस है, जिसको हम चैनलाइज नहीं कर सकते, वो उसको भी कैसे कम किया जाए। और उसको कम करने के लिए सबसे पहले हमारी जो मॉर्निंग की जो दिनचर्या है, first food need to be a sun food. अगर सुबह उठ के थोड़ी सी पाँच मिनट की भी सनलाइट लेते हैं तो हम अपनी बॉडी के अंदर बहुत सारे चेंजेस लेके आ सकते हैं। इसके साथ हम अपनी फूडिंग, वाटर इनटेक, खाना क्या खाना ये मैटर नहीं करता, खाना कैसे खाना, किस समय खाना खाना, ये बहुत मैटर करता। और कहीं ना कहीं हम इस पर्टिकुलर एक चीज को, कब खाना खाना, क्या समय होना चाहिए, इसको ही अगर लुक आफ्टर कर लें तो हम अपने इस लाइफस्टाइल को ठीक करके अपनी इस ये जो सो कॉल्ड पूरी दुनिया में फैल गई और हिंदुस्तान में बढ़ती जा रही डायबिटीज को हम बड़े अच्छे तरीके से लुक आफ्टर कर सकते हैं।
यानी कि आपके पूरे दिनचर्या में सबसे अहम स्टेप है आपकी सुबह की शुरुआत सौर ऊर्जा के स्नान के साथ। यानी आप पानी का स्नान तो ले रहे हैं, लेकिन बाहर निकल के अगर सौर ऊर्जा का भी आप स्नान लेते हैं तो वो आपके मेंटल एंड फिजिकल वेलबींग को बहुत बेहतर बना सकता है। अब बहुत सारे लोग ऐसे में एक्सक्यूज देंगे कि भाई हमारे पास टाइम नहीं है। चेतन जी, मेरा सवाल आपसे है क्या कोई फॉर्मुलेशन है, क्या कोई आयुर्वेदिक पद्धति है जिससे वाकई में जिनका लाइफस्टाइल बहुत बिजी है, जो लोग बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, कहते हैं भाई मेरे पास टाइम नहीं है, give me a medicine, give me a formulation, मैं वो चीज़ लूंगा और खुद को इस चीज़ से बचाना चाहूंगा। आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे सर?
आप ये देखिए कि जो हम कहते हैं डायबिटीज़, डायबिटीज़ बेसिकली है क्या, हमारे को सबसे पहले ये समझने की ज़रूरत है। डायबिटीज़ बेसिकली आप सीधे शब्दों में समझेंगे तो डायबिटीज़ बेसिकली शुगर की मैनेजमेंट हमारे शरीर में नहीं हो पा रही, उसको हमने नाम दिया डायबिटीज़। आपको एक बात बताऊं, 1920 में 1% of the population was diabetic और आज सन 2024 में आपको पता है इसकी परसेंटेज कितनी पहुंच चुकी है। इस वक्त 2024 में इसकी परसेंटेज 11% पहुंच चुकी है साहब। मतलब कि आप ये देखो कि 100 साल के अंदर 10 गुना 11 गुना बढ़ चुकी है। और शुगर मैनेज नहीं हो पाने से की वजह से क्या-क्या बीमारियां होती है तो सैकड़ों शोज में आप लोगों ने देख लिया होगा। हर डॉक्टर इस बारे के ऊपर बोलता है कि यार शुगर मैनेज नहीं होगी तो ये हो जाएगा, अल्जाइमर हो जाएगा, पार्किंसन हो जाएगा, ऑर्गन्स खराब हो जाएंगे, ज़िंदगी बर्बाद हो जाएगी, ज़िंदगी जीने की अच्छी पद्धति खत्म हो जाएगी, सब चीज़ बोल देते। लेकिन सिंपल सी बात ये कोई समझाने को राज़ी नहीं होता यार इसको नॉर्मल तरीके से मैनेज कर लो तो अपने आप इस महामारी से हम बच सकते हैं। आज 11% पॉपुलेशन डायबिटिक है, इसके अलावा तकरीबन 15% पॉपुलेशन प्री डायबिटिक है, उसके अलावा 35% पॉपुलेशन ओबीज में है। और ये कोई मेरे आंकड़े नहीं है साहब, अगर मैं झूठ बोलता हूँ, आपको लग रहा हो कि जी मैं झूठ बोलता हूँ, तो आप गूगल पे सर्च मार लो, बिल्कुल सटीक ये चीज़ होगी। मैंने भी वहीं से किया है, मेरे पास कोई चीज़ नहीं है, मैंने भी वहीं पे पढ़े। लेकिन मेरी एक क्या है ना, मेरी दिमाग में कहता है कि जी मैं इन चीज़ों की स्टडी करूं क्योंकि मेरा ये एरिया है तो मैं स्टडी कर रहा हूं, तो मेरे को ये आंकड़े पता है। आपका एरिया नहीं है, आप स्टडी नहीं करें तो आपको आंकड़े नहीं पता हैं। आप ये आंकड़े देखो तो आपको पता चलेगा कि कितनी जल्दी हमारे को इसको स्टेप लेना चाहिए कि हमारे को शुगर मैनेजमेंट करनी है। और साहब ये भी आप ये बात जान लो कि ज़िंदगी में कहा जाता है this is your life, this is your responsibility, आपकी ज़िंदगी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं, डॉक्टर के ऊपर अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी छोड़ देते हैं। डॉक्टर के ऊपर लाइनें लगी हुई हैं आज की तारीख में, हॉस्पिटल में आदमी के ऊपर आदमी चढ़ा हुआ है, तो वो ज़्यादा बेहतर है, वो दिन देखना ज़्यादा बेहतर है या अभी से सुधर के हम इसको अच्छे तरीके से अपने आयुर्वेदिक की जो पद्धति है इसको समझ के इसको फॉलो करके इसको हम कर ले, वो ज़्यादा बेहतर है। लेकिन किसी को समझाओ तो वो कहते हैं ये क्या आयुर्वेदा, आयुर्वेदा क्या है? अरे साहब जब समुंदर मंथन हुआ था तो समुंदर मंथन में भगवान धन्वंतरी एक हाथ में अमृत का कलश और एक हाथ में आयुर्वेदा लेके जन्मे थे। ये है आयुर्वेदा।
आयुर्वेदा आयुर्वेदा आयुर्वेदा, संधि विच्छेद तो करके देखो आयुर्वेदा कह क्या रहा है। सिंपल सी भाषा में समझो, आयुर्वेदा केवल ये कह रहा है जिंदगी जीने की समझ। साइंस नहीं है बहुत बड़ा, बहुत ही सिंपल चीज है। हाँ, इसको बनाना एक बहुत बड़ा साइंस है। इसको अच्छी तरह आपको एक टैबलेट में देना, एक मेडिसिन में देना एक साइंस है, लेकिन आयुर्वेदा आपको एक जिंदगी जीने की बहुत बेहतरीन समझ दे रहा है।
हम हमारे इस शो में बात कर रहे हैं आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशंस की। हम ये जानना चाह रहे हैं कि कैसे आयुर्वेदा आपको आपके शुगर के लेवल्स को कंट्रोल करने में मदद करता है।
हमारे पास CCRAS एक संस्था है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की संस्था है, under the ministry of AYUSH, central council for research in Ayurvedic sciences इसका फुल फॉर्म है, ठीक है, जिसके अंडर जो साइंटिस्ट, डॉक्टर्स, प्रोफेसर्स हैं वो रात दिन इस मेहनत में लगे रहते हैं कि हम आयुर्वेदिक को कैसे एक साइंटिफिक तरीके से बनाएं, उसकी क्या फॉर्मुलेशंस हम जोड़ जोड़ के जोड़ जोड़ के बनाएं, क्योंकि जड़ी बूटियां तो सैकड़ों हैं। अब सैकड़ों जड़ी बूटियों को मिलाकर कोई हम मेडिसिन तो बना नहीं सकते। We have to pick few herbs from these hundreds of herbs. इस फॉर्मुलेशन के अंदर पांच तरह की हर्ब्स हैं, जिसका नाम है आम, करेला, गुड़मार, जामुन और शिलाजीत, जिसके बारे में डॉक्टर साहब आपको बड़ी डिटेल्स में बताएंगे। जब ये पांच हर्ब्स को उनकी निर्धारित क्वांटिटीज़ के हिसाब से डालकर बनाकर हम पेश करते हैं तो वो हमारे शुगर को मैनेज करने में बहुत ही मददगार साबित हो रही है। और पिछले कई वर्षों से हम इस मेडिसिन्स को करोड़ों की तादाद में बना चुके हैं, लाखों लोगों तक पहुंचा चुके हैं। और इस मेडिसिन्स की काबिलियत के ऊपर एक एग्जाम्पल इस तरीके की हमारे पास रिपीट ऑर्डर्स इस मेडिसिन के मोर देन 80% हैं। आज की तारीख में मैं आपको अगर कोई मेडिसिन देता हूँ, अपनी मार्केटिंग की सारी स्किल्स लगा दूँ, जैसे गंजे को कंघी बेचने वाले को मार्केटिंग का उस्ताद बोला जाता है, मैं अपनी मार्केटिंग की सारी स्किल्स लगा के आपको प्रोडक्ट बेच दूं, आप खरीद लोगे, चल ठीक है यार इतने रुपए की है दे, तू बहुत बढ़िया बोल रहा है, लेकिन उसका रिपीट आप केवल तभी लोगे जब वो आपको फ़ायदा करेगी। जब तक वो आपको फ़ायदा नहीं करेगी आप बार बार बेवकूफ़ नहीं बनोगे। एक बार बेवकूफ़ बनोगे, बार बार बेवकूफ़ नहीं बनोगे। And we have got more than 80% repeat orders of this medicine. तो this formulation is how much capable of regulating your blood sugar. And जैसे मैं आपको बता रहा हूं कि the, the premises where it is manufactured is completely GMP certified.
It's completely under the regulations as prescribed by the government of India under the ministry of Ayush. तो इसमें ना तो आपको कोई प्रिजर्वेटिव्स डालते हैं हम, ना इसके अंदर हम कोई इसके अंदर कोई इम्प्योरिटीज़ होती हैं जब हम इसको बना देते हैं, ना इसके अंदर लिमिट, जो लिमिट निर्धारित है उतनी ही लिमिट के निर्धारित इसके माइक्रोब्स में पासिंग होती है, मेटल्स में पासिंग होती है। तो इसको बिना किसी प्रॉब्लम के हर कोई ले सकता है, चाहे वो मेल है, चाहे वो फीमेल है, चाहे वो किसी भी उम्र का है, इसका कोई प्रॉब्लम ही नहीं है इस मेडिसिन को लेने में, फ़ायदा ही फ़ायदा है। और मैं आप सब दर्शकों से हाथ जोड़ के विनती करता हूँ कि इस मेडिसिन पे आप भरोसा करें। ये बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है जो इतनी मेहनत के बाद C C R A S under the ministry of Ayush, under government of India manufacture की गई है और बड़े ही तरीके से इसको मैन्युफैक्चर किया जाता है और आपको इसका केवल फ़ायदा, फ़ायदा और फ़ायदा ही मिलेगा।
बहुत से लोगों के मन में यहाँ पे एक नया सवाल और उमड़ रहा होगा, क्योंकि बात हुई है डिसिप्लिन की, बात हुई है आदतों की, कि बहुत से लोग कोशिश करते हैं कि भाई मैं तो अपने खाने पे खूब कंट्रोल करने की कोशिश करता हूँ, मैं तो बहुत कोशिश करता हूँ कि मीठा ना खाऊं, बट फिर भी मन करता है। मैं सवाल पूछना चाहूँगा भूषण जी से कि सर, क्या हमारी ये आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशंस, स्पेसिफिकली हमने जिक्र किया ayush82 का, क्या उसमें शामिल इंग्रेडिएंट्स जो कि डेफिनेटली हमारे किचन का हिस्सा है, क्या ऐसी भी चीज़ें हैं उसमें जो किसी भी व्यक्ति विशेष को उसके क्रेविंग्स को कंट्रोल करने में मदद कर सकती हैं? और साथ ही मैं उन लोगों की तरफ से सवाल पूछना चाहूंगा जो इंसुलिन पे डिपेंडेंट है। बहुत से लोग ऑलरेडी इंसुलिन ले रहे हैं, क्या उनके लिए भी इक्वली एडवांटेजेस है हमारी ये मेडिसिन?
जी बिल्कुल, ayush82 में टोटल अगर हम देखें तो पांच इंग्रेडिएंट, जिसके अंदर चार हमारे प्लांट हैं और पांचवा जो है एक रॉक जिसको शिलाजीत, शुद्ध शिलाजीत कहा, उसमें पांच में से एक जो इंग्रेडिएंट जिसके अंदर गुड़मार है। और ये गुड़मार क्या है, जैसे नाम ही देखें गुड़मार, यानी गुड़ को हमने क्या माना कि मीठा। ये अगर कोई आपको कितना भी मैं मीठा खिला दूं, इस पौधे की एक लीफ को आपको चबाने के लिए दे दूं तो आपकी बॉडी का सारा का सारा जो शुगर का कंटेंट है वो नलीफाई कर देगा, उसको न्यूट्रलाइज कर देगा, उसको मार देगा। तभी तो इस पौधे का नाम पड़ा गुड़मार। और ये ayush82 का एक प्रोमिनेंट इंग्रेडिएंट है, जिससे हम इसीलिए बार-बार कह रहे हैं कि ये ayush82 की जो कि government of India department of C C R S का जो uh, ये एक फॉर्मुलेशन है, जो एक साइंटिफिक फॉर्मुलेशन है, जिसके अंदर बहुत क्षमता है कि आपकी क्रेविंग के साथ साथ आपका, आपका शुगर, आपका क्रेविंग, आपका ओवरऑल जो एक्सेसिव वेट जो फैट डेपोजिशन है उसके ऊपर भी बहुत बेहतरीन काम करता है। ayush82 में दो गुटलियों का जिक्र है, एक गुटली जिसको हमने कहा आम की गुटली और दूसरा जामुन की गुटली। इन दोनों गुटली के अंदर ऐसे फाइटोन्यूट्रिएंट, ऐसे इंग्रेडिएंट रहते हैं कि जो हमारी बॉडी के अंदर पेनक्रियास के बीटा सेल को मोटिवेट करते हैं, उसको प्रमोट करते हैं कि इंसुलिन की जो बॉडी में जरूरत है उसको रेगुलेट करे, ताकि नेचुरली इसको इनटेक करने से नेचुरली बॉडी के अंदर शुगर लेवल वैसा मेंटेन हो जाए जैसा as per the need of the body हो जाए, और नेचुरली जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। मैंने जैसे बात किया दो गुटली, आम सब लोगों ने देखा, बड़ा कॉमन है, और जामुन सब लोगों को मालूम है जो कि बहुत कॉमन है। तो जब कॉमन और ये हमारी बॉडी फ्रेंडली है, कोई ऐसा एक्सट्रैक्ट या ऐसा नहीं है, और जो बनाया जा रहा है जो जीएमपी स्टैंडर्ड्स हैं उनको मद्देनजर रखते हुए बनाया जा रहा है। तीसरा आपने कहा था शिलाजीत, शिलाजीत शिला प्लस जीत, शिला।